गरीब मा बेटी का एक रुपे का जादूई शर्बत ये लीजे मा जी आप शर्बत पीजिए बहु बहुत ही अच्छा किया तुने जो ये शर्बत बना लिया ये गर्मी तो अंदर से सब कुछ खीचे ले रही है वा मा अपके हाथ के शर्बत से तो मेरा मनी नहीं भरता है मुझे एक गिलास और दो ना देती हूँ ला जल्दी से मेरे पास अपना गिलास लेकर आ ये शोदा गर्मी में सभी को अपने हाथों का स्वादिश्ट शर्बत पिला रही है वो बहुत ही स्वादिश्ट शर्बत बनाती थी वाह ये शोदा तुमारी हाथों का शर्बत पीते ही तो मेरे अंदर जान सी आ जाती है अब मैं वापस से काम पर जा रहा हूँ और हाँ मैं रात को जड़ा देर से घराऊंगा क्यों? हरे ऐसी गर्मी में ही तो असली मजा है जील में नहाने का मैं चलता हूँ मनोज अपने कार खाने चला गया गर्मी में ये शोदा की छोटी सी कुटिया धूप से तप रही थी बाहर इतनी ज़्यादा गर्मी थी कि जानवरों को भी सुकून नहीं था शबी अदमरे से हो रहे थे आय बहु ये गर्मी क्या कह रही है पाता नहीं मा, बाहर भी देखने पर एक पता भी हिलता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है है भगवान हम गरीबों पर अपना रहम कर सभी गर्मी से पनह मांग रहे थे ऐसी गर्मी बस ये शोदा जैसे गरीबों को ही सता रही थी, जुनके घर में एक पंखा तक नहीं था, ऐसे ही गर्मी में किसी तरह से दिन कटे और अब बारी थी रात की मा जी, जरा से हवा चलनी शुरू हो गई है, खिड़की खोल लीजे खिड़की खोली तो हवा से ज्यादा मच्चर आ जाएंगे ये भगवान ये क्या किस्मत है, तो अब क्या गर्मी की रातों में भी घमस में सोना होगा लगता तो यही है, एक काम कर बहु खिड़की खोल कर उसके उपर परदा डाल दे कुछ हवा भी आ जाएगी और मच्चर भी नहीं लगेंगे मा परदा तो नहीं है, एक काम करती हूं अपनी कोई साड़ी डाल देती हूं यशोदा ने अपने कपड़ों में से खराब सी साड़ी को ले लिया और उसे खिड़की पर डाल कर परदे की तरह बना दिया लेकिन ये सब कुछ करना बस अपने दिल को समझाना ही था, क्योंकि लेटने के बाद गर्मी किसी को भी चैन नहीं लगने दे रही थी माँ, बहुत गर्मी है, जानती हु मेरी लाडो, चल तू सोजा, मैं तुझे हाथ के पंखे से हवा कर देती हूँ ये शोदा सारी रात जागती रही, और हाथ के पंखे से सबी को हवा करती रही, कुछ इस तरह से गरीब परिवार की गर्मीयों की राते कट रही थी ऐसे ही सिलसला जारी था मनोज जो पैसे कमाता था उनसे घर का खर्च चल जाता था जिसकी वज़ा से घर में किसी और सुकसुविधा का इंतजाम नहीं हो पाता था ऐसे ही सिलसला जारी था लेकिन एक दोर में गरीब परिवार पर ऐसा समय भी आया जब उनके पास खाने को भी कुछ नहीं था जी सुनिए आपको काम पर गए हुए एक हफ़ता होने को आया ऐसे में अब कब तक बिना काम किये घर की गाड़ी चलेगी मैं नहीं जानता हूँ ये शोदा मेरा कारखाना बंद हो गया है ऐसे में मैंने पूरे हफ़ते काम की तलाश जारी रखी है लेकिन जब काम खुद ये नहीं चाहता है कि मैं उसे करूँ तो मैं क्या कर सकता हूँ देखिये घर में कुछ भी नहीं है कल तो किसी तरह मैंने पडोश से चावल मांग कर चूलह जला दिया था लेकिन आज किसके आगे हाथ पहलाओ मैं जानता हूँ कि तुम क्या कहना चाहती हो ये शोदा चलो मैं कोई काम ढूंडता हूँ इतने तुम रोटी बना लो कहां से बना लो ये हूँ तो देखने को भी नहीं है घर में बस जरा सी चीनी है मैं उसी से शर्बत बना देती हूँ ठीक है ये शोदा की घर में बस थोड़ी सी चीनी बची हुई थी उसने उसी को पानी में घोल कर शर्बत बना दिया आज उसके घर में खाने को कुछ भी नहीं था सिर्फ एक जग शर्बत ही था जिससे ये शोदा को सभी का पेट भरना था उसने अपनी सास, बेटी और पती को एक के गलास शर्बत दिया अब बस ये जरा सा शर्बत बचा हुआ है इसे मैं पी लेती हूँ ये शोदा शर्बत पीने ही वाली थी कि तब ही उसके दर्वाजे पर एक फकीर आया अरे बेटी, बड़ी प्यास लगी है भूगा भी हूँ, मेरी मदद कर दे भगवान तेरी मदद करेगा अरे बाबा, आप बैठी, मैं आपके लिए भी एक लास शर्बत लेकर आती हूँ यशोदा ने अपने हिस्से का शर्बत उस फकीर को पिला दिया शर्बत पीकर वो बोला बेटी तेरा शुक्रिया, तूने मेरी प्यास बचाई है भगवान तुझे इसका ही नाम देगा इन बड़ी बड़ी हवेली के लोगों ने एक गरीब की मदद नहीं की लेकिन तूने की भगवान तेरी मदद करेगा जय भोले नात बाबा बहुत ज्यादा खुश हुआ और उसने मन ही मन में यशोदा को एक आशिरवाद दिया यशोदा उस आशिरवाद के बारे में नहीं जानती थी वो उसे शर्बत पिलाने के बाद वापस से रसोई में आई जो चीज जिसके नसीब की होती है वो उसे ही मिलती है कौन जानता था कि मेरे इस थोड़े से शर्बत में उन बाबा का भी हिस्सा होगा यशोदा ने खुद से ही ऐसे बोलते हुए उस जग में जहांक कर देखा जिसमें उसने शर्बत बनाया था हाँ? पूरा का पूरा जग भरा हुआ है? है? पूरा जग भरा हुआ है? लेकिन कैसे? यशोदा ने जग में से एग लास शर्बत निकाला वो बहुत ही खुश्बुदार और सुआदिश्ट लग रहा था उसके एक लास शर्बत निकालते ही उसमें वापस से उतना ही शर्बत बन गया ये क्या हो रहा है? क्या ये कोई जादूई शर्बत है? यशोदा ने जितनी भी बार उसमें से शर्बत निकाला वो कम ही नहीं हुआ ये देखकर यशोदा समझ गई थी कि उसका शर्बत जादूई हो चुका है उसने इस बारे में अपने परिवार को बताया ये देखिए मनोज जी इसमें से मैं जितना भी शर्बत निकालू कम ही नहीं हो रहा है आरे वा मा इसका मतलब मैं जितना जो उतना शर्बत पी सकते हूँ ये ये हाँ मेरी बच्ची लेकिन मा और मनोज जी मैं कुछ सोच रही थी इतनी गर्मी हो रही है और हम तो इतना शर्बत अकेले कभी नहीं भी पाएंगे तो क्यों ना मैं इस शर्बत से कोई फायदा उठा लू कैसे मैं सोच रही थी कि क्यों ना ये शर्बत बेचना शुरू कर दो और क्योंकि ये जादूई शर्बत है तो मैं इसकी कीमत गरीबों के लिए मातर एक रुपया रखूंगे और अमीरों के लिए हम बीस रुपय का ग्लास देंगे अच्छा आइडिया है ठीक है बहु मैं तेरी बात से राजी हूँ मा मैं भी अपकी मदद करूंगी ये शुदा का शर्बत बेचने का आइडिया जुआला को बहुत अच्छा लगा और उसने हाम ही भर दी पिर क्या था अगले ही दिन येशुदा और सोना अपने एक रुपय के शर्बत की ठेली लेकर चौराहे पर आगी क्या ये सच में एक रुपय का ही शर्बत है जी हाँ बस एक रुपया मुझे एक ग्लास दे ना अहाँ इस गर्मी से तो मेरे सर में दर्द हो रहा है आँटी आप इसे पी कर देखिया हमारे शर्बत चापका सर्दत खत्म हो जाएगा येशुदा ने उस ओरत को एक रुपय का एक ग्लास शर्बत दिया शर्बत पीते ही उस ओरत का सर्दर्द मानो उननचू हो गया अरे वाह ये क्या कोई जादू ये शर्बत है क्यों क्या हुआ इसे पीते ही मेरा पूरा सर्दत खत्म हो गया अच्छा वो औरत ऐसे ही खुश होते हुए चली गई कुछ देर बाद वहां कुछ अमीर भी आये जिनने येशुदा और सोना ने 20 रुपय में शर्बत पिलाया ऐसे ही शाम हो चली थी येशुदा फकीरों और ज्यादा गरीबों को तो फ्री में ही शर्बत पिला रही थी लेकिन इसके बावजूद भी उसकी अच्छे से कमाई हो गई थी ऐसे ही अब येशुदा हर रोज वहां अपना शर्बत का ठेला लगाती और लोगों की मदद करती थी उसका शर्बत पीने से लोगों की परिशानियां भी खत्म हो जाती थी आपके यहां के शर्बत की बड़ी तारीफ सुनी है सुना है लोगों की परिशानियां भी इससे खत्म हो रही है ऐसा क्या डालती है आप इसमे बहुत सारा प्यार बस अब पर मात्मा की ही देन है उन्होंने ही ये ताकत मेरे शर्बत में दी हुई है मुझे भी एक ग्लास शर्बत दीजे मेरे चहरे की एकने मेरे पीछा ही नहीं छोड़ते मैंने खत्मे करने को हजारों रुपेओं की दवाईया और स्किन केर आइटिम्स करीच चुकी हो लेकिन किसी से कोई फाइदा नहीं लगता है तो आप एक बर हमारा शर्बत पीकर देखिए ये शोड़ा ने उस लड़की को भी एक ग्लास शर्बत दिया थंडा थंडा शर्बत पीते ही उस लड़की के चहरे के दाने साप हो गए घरीवा मेरा तो पूरा चहरा फिर से सुन्दर हो गया ये ये तो चमतकार है मैं बहुत खुश हूँ वो लड़की भी खुश होती हुई ये शोड़ा के पास से आ गई ऐसे ही ये शोड़ा के जादूई शर्बत ने न जाने कितने लोगों की जिंदगी में रंग भरे थे और उसी से ये शोड़ा के घर के हालाद भी सुधर रहे थे और अब सब कुछ ठीक हो चुका था